यह कोशन देखिए हैं दस सरकम्फेरंस अब बेस अफे सिलिंद्रिकल कॉंटेनर इस 132 सेंटिमेटर एंड इस हाइट इस 25 सेंटिमेटर हाव मेनी लीटर्स अफ वाटर कैन इट होल्ड अभी यहां पर देखिए यह सरकम्फेरंस अब बेस आगर बेसल जो है थीलिंद्रिकल है तो इसका मतलब उसका बेस होग रहागा और का सरकम्फेर पहरेंस क्या गोता है टू पाई आर तो ये दिया हुआ है सरकम्फेरंस अफ देश ऑप सिलिंद्रिकल बेसल वो दिया हुआ है that is 2 pi r circumference दिया हुआ है और वो दिया हुआ है 132 cm अब देखें यहाँ पर pi का value 22 by 7 और यहाँ r नहीं दिया हुआ है आपको हाँ, तो r हमको निकालना है as since given है तो into r is equal to 132 अब देखें यह cm में है तो अब यह हो जाएगा r is equal to हो जाएगा 132 यह 7 इधर multiply में जाएगा divided by 2 into 22 2 से अगर इसको cancel करें तो कितना हो जाएगा 266 कितना हो गया 3 कितना हो गया 21 cm r का value आगया r भी मालूम है आपको और h भी मालूम है अब volume निकालना है how many liters बाद में हम लोग उसको liter में convert कर देंगे अभी निकलेगा cm cube में volume तो volume क्या होता है volume of a cylinder is equal to कितना होता है pi r square h हाँ यह ना तो यह हो गया आपका pi का value 22 by 7 r का value अभी आपने निकाला है that is 21 into 21 हाँ यह ना और h का value आपका given है that is 25 cm तो यह 7 से cancel हो जाएगा 3 that is your 66 into 21 into 25 यह हो जाएगा cm cube में यह cm में इसको अगर multiply करेंगे तो हो जाएगा 3, 4, 6, 5, 0 cm cube हाँ यह ना यह होगा अब देखिए आपको पता होगा since 1000 cm cube is equal to होता है 1 liter के यह आपको पता होना चाहिए तो इसको याद रखिएगा 1000 cm cube is equal to 1 liter यह cm cube में है तो इसको लीटर में अगर बदलना है क्योंकि पूछा गया है लीटर में कितना पानी आएगा तो इसको लीटर में बदलने के लिए हम क्या करेंगे 1000 से डिवाइट कर देंगे तो 34650 divided by 1000 जैसे ही किया यह बन गया आपका किस में लीटर में तो 00 cancel आप 2 digit बात decimal देदेंगे by 100 है तो 34.65 क्या liters of water यह हो गया आपका required answer ले खरे, लेगा यह बिज़गा लेड़ा ले ले बखर लेगा लेगा हम लेगा लेगा ले-जे